हेलो फ्रेंड्स, यदि आप प्रेग्नेंट हैं और आपका बच्चा घूम नहीं रहा है या आपको ये कन्फ्यूज़न हो रहा है कि आपका दिन भर में बच्चा कितनी बार घूमना चाहिए, कितना नॉर्मल है, कितना एबनॉर्मल है, तो मैं Dr Sushila Saini आज आपको इसी के बारे में बताने जा रही हूँ कि अगर आपका बच्चा दिन में कितनी बार घूमे कि वो आपके लिए बिल्कुल सही लगे। तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह कि आ, बच्चे का घूमना उसके महीने पे भी डिपेंड करता है कि शुरुआती अवस्था में बच्चा छोटा होता है, पानी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो बच्चा पूरा बॉल की तरह फ्लिकरिंग मूवमेंट करता रहता है। और जनरली जो बच्चे की मूवमेंट हमें फील होने लगती है वो 18 से 20 हफ्ते के बाद फील होती है। यानी कि कई बार तो आप लोग टेंशन पहले ही कर लेते हैं कि मुझे बच्चे की मूवमेंट फील नहीं हो रही है, लेकिन अगर वो 20 हफ्ता यानी कि पाँचवा महीना पूरा नहीं हुआ है तब तक आपको बच्चे की मूवमेंट फील नहीं होती है। जैसे ही पाँचवा महीना पूरा होता है उसके बाद आपको थोड़ी थोड़ी मूवमेंट फील होती है। तो वो इस तरीके से फ्लिकरिंग मूवमेंट्स होती है कि यानी कि जैसे कि पानी के अंदर कोई बॉल घूम रही है या कुछ हिल रहा है, इस तरीके की मूवमेंट्स होती हैं। तो ये शुरुआत में जब बच्चा छोटा होता है तो हमें ज़्यादा मूवमेंट फील होती है। फिर धीरे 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 जैसे बच्चा बड़ा होने लगता है तो पानी और बच्चे का रेशो बदलने लगता है, यानी कि बच्चे का रेशो बढ़ जाता है, पानी कम हो जाता है और पेट के अंदर यानी कि बच्चेदानी के अंदर बच्चे को घूमने की जगह कम मिलने लगती है। तो उसके बाद में वो हाथ सीधा करना या पैर सीधा करना या थोड़ा बहुत करवट बदलने जैसा ही मूवमेंट कर पाता है। इससे ज़्यादा वो ऐसी पूरी रोटेशनल मूवमेंट यानी कि 360 डिग्री नहीं घूम सकता, क्योंकि अब उसमें इतनी जगह नहीं बची होती है। तो कई बार हमें लगता है कि बच्चा कम घूम रहा है या थोड़ा हिलता हुआ ही महसूस हो रहा है। तो ये जनरली हमें जो हमारे पेशेंट कंप्लेन करते हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि लोगों को जो भी हमारे पास लेडीज़ आती हैं वो ये कहते हैं कि बच्चा डॉक्टर साहब कम घूम रहा है। तो कम घूमने का तो कोई हिसाब नहीं है ना, हमें ये पता होना चाहिए कि नॉर्मल कितना होता है। नॉर्मल अगर बेबी दिन भर में आपको 10 बार पता चल रहा है कि बच्चा 10 बार घूम रहा है तो वो नॉर्मल है। लेकिन आपको लगता है कि दिन भर में 4-5 बार ही घूमा है या 7-8 बार ही घूमा है, तो आप थोड़ा सा खाना खाने के बाद ऑब्जर्व कर सकते हैं, क्योंकि जनरली जैसे ही आप खाना खाती हैं तो थोड़ा सा ग्लूकोज का लेवल बढ़ता है और बच्चे को भी ग्लूकोज का लेवल बढ़ने के कारण ग्लूकोज की सप्लाई मिलती है, तो वो थोड़ा एक्टिव होता है। क्योंकि कई बार बच्चा सो जाता है, अब सो जाता है तो वो मूवमेंट नहीं करेगा, तब हमें टेंशन हो जाती है कि बच्चा नहीं घूम रहा है। लेकिन ऐसा तो है नहीं कि बच्चा दिन भर जाग रहा होता है, वो बच्चा घूमता भी है, सोता भी है, उठता भी है, तो सारे नॉर्मल काम करता है। तो जैसे ही खाना पहुंचता है तो थोड़ा एक्टिव होता है। तो जब भी आप खाना खाएं उसके बाद अगर आपको 3 से 4 मूवमेंट फील होती हैं तो दिन भर में ऐसे अगर आप 3 बार खाना खाने के बाद अगर आप चेक करेंगे, यानी ब्रेकफास्ट के बाद, लंच के बाद और डिनर के बाद, तो 3-4 3-4 मिला के 10 से 12 मूवमेंट आराम से हो जाती है, जो कि सफिशिएंट है। इसके अलावा भी आपके अननोइंगली भी बच्चा घूमता रहता है, जो हमें पता नहीं चल पाता, बच्चे की मूवमेंट को हम ज़्यादा नोटिस नहीं कर पाते। और जैसे जैसे नौवां महीना लगता है तो जैसे लाइकर का अमाउंट कम होता है और बच्चे का साइज़ बढ़ता जाता है, तो सिर्फ बच्चा थोड़े बहुत एक्सटेंशन या फ्लेक्शन जैसी मूवमेंट कर पाता है।
ग्रॉस मूवमेंट्स बंद हो जाती हैं तो, तो हमें उतना ही पता लगता है कि बच्चा थोड़ा बहुत मूव कर रहा है, बहुत ज़्यादा नहीं कर रहा, तो उस चीज़ के लिए हमें टेंशन नहीं करनी होती कि बच्चा कम घूम रहा है, बच्चा मूव कर रहा है कर रहा है, बिल्कुल नहीं घूम रहा, दैट्स वो एक अलग बात होती है। और आप जब खाने के बाद ऑब्जर्व करेंगे तो आपको ये क्लियर कट महसूस होगा कि बच्चा मूवमेंट कर रहा है। अब बच्चा घूमने का मतलब ये नहीं होता कि वो पूरा 360 डिग्री घूम रहा है। तो यही एक कंफ्यूजन दिमाग में होता है कि भाई बच्चा कितना घूमना चाहिए। तो बच्चा अगर खाना खाने से लेके खाना खाने के बाद तक एक बार में 3 से 4 बार घूम लेता है और पूरे दिन भर में अगर वो 10 बार घूम लेता है तो वो नॉर्मल है, इसके लिए ज़्यादा चिंता ना करें। आपको तो सिर्फ ध्यान देना आपके खाने पीने पर, रिलैक्स रहने पर और आराम करने पर, और नॉर्मल अपना जो भी योगा वगैरह एक्सरसाइजेज आप करती हैं तो उन चीज़ों पर आप अपना कंसंट्रेशन बनाए रखिए और आप भी खुश रहिए और बच्चा भी खुश रहेगा। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।